हर विराट कोली फैन के लिए बहुत बड़ी खबर हो सकती है कि पूरी सीरीज से बाहर हो सकते हैं विराट कोली सबसे बड़ी जटाकेदार खबर आईए भारत वसेज इंग्लेंड ये जो टेस्स सीरीज चल रही है उससे जुड़ी वी खबर कि पूरी सीरीज से बाहर हो सकते हैं विराट कोली क्यों? क्योंकि अब जाके खबर मिल रही है कि विराट देश में ही नहीं है क्लोस सोसल से पते चला है इसे इग्नोर नहीं किया जा सकता ये सारी अटकलें आपको पूरे सोशल मीडिया पर दिखाए पड़ेंगी कि देश में ही नहीं है तो क्या बाकी सीरीज खेल पाएंगे वो? बाकी जितनी मैचेस हैं पूरे सीरीज में बाकी तीन क्या खेल पाएंगे? फैंस पूछ रहे हैं कि देश से बाहर क्यों है विराट कोली? तो याद करवाद हूं कि BCCI ने कहा है कि विराट कोली की प्राइवसी जो है उसे मिंटेन किया जाए बहुत कुछ सीरियस होगा तभी तो उन्होंने चुट्टी मांग ली नहीं तो देश को सबसे पहले रखते हुए विराट कोली हमेशा ही खेले हैं तो देश से बाहर क्यों होंगे? जबकि देश को उनकी जरूरत है और जबकि हमारी टेस्ट चल रही है जड़ू नहीं है, राहूल जो है वो चोटल है, शमी को चोट आई है जिस वज़े से वो नहीं है टीब में तीसरे टेस्ट के लिए स्कोर्ट इसको भी अनौंस नहीं किया गया है शायद इसलिए क्योंकि विराट कोली देश में नहीं है, इसलिए ये मामला जो है वो डीले हुए जा रहा है लेकिन जैसे ये खबर आई थी कि विराट कोली पहली दो टेस्ट से बाहर होंगे तब ही से सारी लोग ने खबरें पहलाना शुरू कर दिया था जोर से शोर मचा था कि विराट कोली की मॉम बिमार है, वाइरल थी ये अफवा और सब चिंतत थे सारे के सारे फैंस जो थे वो चिंता में आ चुके थे और नेशन फॉर्स रखने वाला अगर खिलाडी विराट कोली जैसा अगर छुटी मागे बीसी सी आई से तो सबसे पहले लगेगा कि खबर कहीं सच न हो और प्लेयर नहीं खेल पा रहा है तो सब शुरू हो गए थे मॉम की हेल्ट से लेकर अनुशका की प्रेगनसी से रिलेटेड खबर सब को चुड़ा था लेकिन बीसी सी आ और राहुल द्रविट दोनों ने कह दिया था कि लोगों को और मीडिया को कि उनकी प्रिवसी इसको रिस्पेक करना कोई क्लारिटी भी नहीं आई थी कि क्यों नहीं खेल रहे हैं आखिरकार और अब जाके ये बहार आया है कि विराट कोली के बड़े भा बताए कि ऎकिरा किराट क्यों नहीं खेल रहे हैं लेकिन मौं को लेकर उल्टी सीधी बातें करना बंद कर दें से इसको हवा बिल्कुल ना दे बहुत दर्द होता है और जब असली कारण पता चलता है, तब हमें भी दुख होगा कि हम क्या कह रहे थे, किस चीज का साथ दे रहे थे, क्यों अफ़ाओं में शामिल हुए राइट, सारी अफ़ाओं को साइड में रखते हुए, आच दूसरी टेस्स के लिए all the very best, और आपको बता दूं कि वाइजाइक, विशागा पट्नम जो जगा है, वो हमारे रोहित और आर अश्वन के लिए बहुत ही अच्छी रही है, सो बैस बॉल की तो धजियां उड़ा सकते हम, all the very best, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो definitely मेरी चानल आर जे अच्छुना जानी को सब्सक्राइब करें, जै हिं जै बहुत है